हेलो फ्रेंड, मैं गौरव और आप देख रहे हैं Shiva E-Classes. और आज मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करने वाला हूं। क्या है वो टॉपिक मैं आपको सब बताऊंगा डिटेल में। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपको ये जो मैं बात करने वाला हूं वो आपको ठीक लगे तो। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट है या जो cbse का रिजल्ट है वो आने कब वाले हैं, ये आज मैं डिस्कस करूंगा। और इसमें कुछ और मुझे जो क्वेश्चंस आ रहे थे कि जैसे cbse का ग्रेस मार्क पॉलिसी क्या है, MODERATION POLICY क्या है, LENIENT CHECKING हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है, और एग्जाम का जो रिजल्ट है वो उसका एग्जैक्ट डेट क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें मैं क्लियरली आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं इस वीडियो में। तो आप आखिरी तक वीडियो देखना, आखिरी में कुछ आपको इंपॉर्टेंट मैं बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो मैंने मार्क रखा है वो है MODERATION POLICY। MODERATION POLICY पे सबसे पहले हम बात करेंगे कि what is MODERATION POLICY और क्या cbse इस बार वो अप्लाई करने वाली है कि नहीं, क्या उन्होंने ऑफिशियली मेंशन किया है कि नहीं। उसके बाद हम आएंगे रिजल्ट पे भी। तो MODERATION POLICY की जो बात होती है, MODERATION POLICY में क्या होता है कि सपोज अगर आपके तीन सेट्स हैं और दो सेट इजी आए हैं और एक जो सेट है उसमें मार्क्स कम आए हैं आपके। फॉर एग्जांपल अगर मैं ले लूँ एक स्टूडेंट, अगर तीन स्टूडेंट ले लेता हूँ, दो इजी वाले हैं और एक जिसका टफ सेट आया था, तो दो ने अगर 90 मार्क्स स्कोर किया है और एक ने 85 मार्क्स स्कोर किया है जो इसका टफ पेपर आया था, तो जो 85 है उसका टफ पेपर था उसमें 5% का आपने इंक्रीज करके उसका भी आप 90 कर दोगे। MODERATION POLICY में आपका किया क्या जाता है कि जो भी आपके सेट्स हैं या जो पेपर्स हैं उसका आप देखते हैं कि कितना टफ है और उसके हिसाब से जो टफर पेपर है उसमें आप मार्क्स दे देते हैं, जैसे कि आप जेई NEET में होता है, ठीक, उस हिसाब से आपका मेरिट बनेगा। सेकंड बात है कि क्या ये ऑफिशियली आया है, तो बिल्कुल नहीं, ऑफिशियली नहीं आया है और नहीं आएगा भी। अगर करना होगा तो वो अपने आप से ही कर देंगे, आपको बताएंगे नहीं कि कि हम ये MODERATION POLICY अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं LENIENT CHECKING की। तो LENIENT CHECKING जहां तक बात हो रही है, इस बार काफी लीनियंट चेक हुआ है, क्योंकि देखो जो पहले होता था उसमें क्या होता था कि आपको तीन चार उसके राउंड्स होते थे चेकिंग के। पहले आपने प्रिलिमिनरी राउंड में चेकिंग आपके सारे हो गए, उसके बाद कुछ डाउट लगता था तो फिर से एक और रीचेकिंग होता था और फिर आपका मार्क्स आता था। बट इस केस में इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ है। इस बार डायरेक्टली आपका पेपर जो है फर्स्ट राउंड में चेक हुआ और फिर वो मार्क्स के लिए चला गया है। तो और जो पेपर्स हैं, जो सुपरवाइजर्स हैं या जो चेकर हैं, जो चेक कर रहे हैं पेपर, उन्होंने भी काफ़ी लीनियंट चेक किया है, क्योंकि सबको पता है क्या हाल चल रहा है इस बार स्टूडेंट्स का, ठीक। फिर हम आ जाते हैं कि आपका कि सर ग्रेस मार्क मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो ग्रेस मार्क्स की मैं बात करूं तो ग्रेस मार्क जो cbse में वो ऑफिशियली नहीं मिलता, ठीक, ऑफिशियली नहीं है कोई भी प्रोविजन कि आपको ग्रेस मार्क दिया जाए। बट बट होगा क्या इस बार वो मैं आपको बताता हूं।
जो GraceMarks है, जैसे फॉर एग्जांपल कि एक स्टूडेंट का 20 मार्क्स आया है और 26 मार्क्स आप जानते हो कि पासिंग होता है 80 में से, तो 20 मार्क्स आया तो जो पेपर चेक कर रहा है वो उसको प्लस फाइव या प्लस सिक्स मार्क्स दे देते हैं, ठीक है। ये ऑफिशियली कहीं नहीं मेंशन होता है लेकिन ये होता है, तो ये आपको दे दिया जाता है। तो आप बोल रहे होगे कि सर ऐसे तो कोई पास आ, कोई फेल होगा ही नहीं, सब पास हो जाएंगे, तो ऐसा भी नहीं है। जैसे कोई पर्सन ऐसा है जो खाली पेपर छोड़ के आ गए, जिसके पांच मार्क्स आ रहे हैं, दस मार्क आ रहे हैं, वो नहीं पास हो पाएंगे और उनको सबसे ज्यादा दिक्कत होने वाली है जिसने कुछ नहीं लिखा या सिर्फ पांच दस मार्क का ही लिखा है। तो इस बार ऑन एंड ऑल आप बोलोगे तो आपका काफी LENIENT CHECKING हुआ है, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, आप देखोगे आपका पेपर तो। और मैं लाइव भी जाऊंगा, आपको मैं नीचे ऐप दे दूंगा, उसमें भी आप जाके चेक कर सकते हो आपका रिजल्ट। और मैं लाइव जाऊंगा, अगर किसी को रिजल्ट देखने में प्रॉब्लम आएगी तो आप उस टाइम भी मुझसे पूछ सकते हो। और नेक्स्ट बात हम करते हैं कि एग्जाम डेट, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि एग्जाम डेट कब आने वाला है, ठीक, आपका जो सॉरी एग्जाम result date, तो कब आपका रिजल्ट आने वाला है वो हम बात कर लेते हैं। तो एग्जाम रिजल्ट जो है आपका वो आएगा अराउंड, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जैसे आज संडे है तो संडे को तो नहीं पॉसिबल है, कल आप एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि जो रिजल्ट है वो टू पी एम तक आ जाता है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि मंडे को टू पी एम तक आ जाएगा आपका टेंथ और ट्वेल्थ जो भी रिजल्ट है वो, ठीक। तो ये दोनों रिजल्ट आपको मिल जाएंगे कल दो बजे तक। लेकिन अगर नहीं मिले तो क्या, तो नहीं मिले तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। ट्यूसडे और वेडनेसडे ये बफर टाइम है आपका, इतने के अंदर आना ही आना है, क्योंकि गवर्नमेंट ने पहले ही एमएचआरडी मिनिस्टर जो है उन्होंने पहले ही बता दिया है कि by fifteenth of July you will get your result. मतलब आज अगर हम बात करें तो मंडे है कल, फिर ट्यूसडे और फिर Wednesday, that will be last date. आज इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फोर्टीन तक आ जाएगा एनी how, ठीक। तो ऐसे ही आप लोग प्रिपेयर करते रहो आपके जेई NEET के लिए। और अगर आपको वीडियोस देखने हैं तो हमारे चैनल पे आप जाके एक बार स्क्रॉल करके देख सकते हो, हमने अपलोड करके रखे हैं काफ़ी सारे वीडियोस, लेक्चर और नोट्स भी। और अगर कोई डाउट है इसके आपके एग्जाम रिजल्ट के रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके सबका जवाब देने का ट्राई करूंगा। और फिर हम मिलेंगे आपसे डायरेक्टली आपके नेक्स्ट वीडियो में, जब आपका रिजल्ट आएगा तब मैं लाइव आऊंगा, तो तब भी आप लोग आके मुझसे पूछ सकते हो और डिस्कस कर सकते हैं कैसा रिजल्ट आया। So thank you.